वजन, मोटापा या चर्बी कम करने के लिए आपने एक फॉर्मूला जरूर सुना होगा, गर्म पानी, शहद और नींबू, इसे मिलाकर रोज सुबह खाली पेट पीने वाला। और लगभग जितने भी लोग मोटापे से या चर्बी से पीड़ित हैं उन्होंने उसका एक ना एक बार प्रयोग जरूर किया होगा। पर आसान सा दिखने वाला यह नुस्खा जानलेवा और बीमारी बढ़ाने वाला भी हो सकता है। क्या जानलेवा? जी हाँ, मुझे भी ये चीज़ का भरोसा नहीं हुआ था जब तक हमने आयुर्वेद की संहिताओं को खोलकर नहीं पढ़ा। और आज हम बात करेंगे क्यों गर्म पानी और शहद जहर या विष का काम आपके शरीर में करता है, और वजन घटाने के लिए अगर आपको शहद यूज़ करना ही है तो वो कौन सा सेफ तरीका है जिससे कि वजन, मोटापा और चर्बी भी कम हो जाए और शरीर को नुकसान भी ना हो। इसलिए इस वीडियो को पूरा जरूर देखिए। स्वागत है आप सभी का oj ayurveda में, जहां हम बात करते हैं शुद्ध और सही आयुर्वेद की। और आज हम बात कर रहे हैं गर्म पानी और शहद के बारे में। सबसे पहले जान लेते हैं कि शहद का गुण क्या है, अर्थात शहद का स्वभाव होता क्या है। इस बारे में चरक ऋषि 27वें अध्याय के 245वें श्लोक में कुछ इस तरह कहते हैं। वातलम गुरु शीतम च रक्तपित्त कफापहम संधातु छेदन रुक्षम कषायम मधुरम मधु। अर्थात आचार्य चरक कहते हैं कि सभी प्रकार के शहद, हनी या मध जो है वो रूखे स्वभाव के हैं, रुक्षता करने वाले और भारी होते हैं। शहद का स्वभाव ठंडा होता है। एक बार फिर से कहता हूँ, शहद का स्वभाव ठंडा होता है। बहुत से लोग ऐसे सोचते हैं कि शहद मतलब गर्म। जी नहीं, आयुर्वेद में शहद के स्वभाव को ठंडा कहा गया है और रूखापन बढ़ाने वाला कहा गया है। यह सभी तरह की जो जॉइंट हैं उनको जोड़ने का काम करता है और शरीर के अंदर जो फैट है उसे छेद छेद के या फोड़ फोड़ के कम करने का काम करता है। यह रक्तपित्त अर्थात शरीर में जो खून निकलता है, खास करके वो मासिक धर्म में हो, लैट्रिन के मार्ग से खून निकलता हो, नाक से खून बहता हो या इंटरनल ब्लीडिंग हो जिसे हेमरेज कहा जाता है, उन सभी बीमारियों में शहद एक अच्छी दवा है। शहद के फायदे बताने के बाद ही आचार्य चरक ने अगले श्लोक में तुरंत ये बात कही है कि गर्म पानी के साथ गर्म वातावरण में या गर्मी से परेशान लोगों के लिए शहद विष है। चलिए जानते हैं उस श्लोक को। हन्यात मधुष्ण उष्णात अथवा विषान्वयात गुरु रूक्ष कषायत्वा क्षत्याच अल्पम हितम मधु। उनकी स्ट्रिक्ट वार्निंग है कि गरम किया हुआ शहद Garam chijo ke saath shahad या जो लोग गर्मी से परेशान हैं, ऐसे सभी लोगों के लिए शहद मारक है, अर्थात जानलेवा तक हो सकता है, क्योंकि शहद को एक प्रकार का विष कहा है। अब शहद और विष का क्या रिलेशनशिप है, इस बारे में भी आचार्य चरक ने कहा है कि जो मधुमक्खियां होती हैं वो स्वभाव से विषैली होती हैं और अलग-अलग फूलों का जो रस है इकट्ठा करके शहद बनाती है। इसलिए शहद हमेशा अल्प मात्रा में, एकदम कम मात्रा में यूज़ करना चाहिए और गर्म करने पर या गर्म चीज़ों के साथ ये विष बन जाता है। तो चरक की दो advice है जो ध्यान रखिए, गर्म चीज़ों के साथ, मतलब चाहे वो गर्म पानी हो, शहद को गर्म करके खाना हो, या ब्रेड के या गर्म ब्रेड के अंदर या गर्म दूध के अंदर, इन सभी चीज़ों के साथ शहद खाना आपके लिए विष या जहर का ही काम करेगा, फ़ायदे का नहीं। इंटरनेट पे हम शहद की बहुत सारे फ़ायदे पढ़ के कि इसमें इतना प्रोटीन है, विटामिन है, मिनरल है, ये सब तो सुन लेते हैं, पर उसका प्रयोग कैसे करना, उसका स्वभाव क्या है, यह कोई नहीं बताता। इसलिए आचार्य चरक की बात ध्यान रखिए कि गर्म पानी के साथ या गर्म चीज़ों के साथ शहद का प्रयोग कभी नहीं करना चाहिए। ठीक है, समझ में आ गया कि शहद ठंडा है, गर्म चीज़ों के साथ प्रयोग नहीं करना चाहिए। पर मोटापा और चर्बी बढ़ी हुई है, उसको कम करने के लिए क्या करें? तो अगर आपको मोटापा, चर्बी या जो फैट बढ़ा है उसे कम करना है, उसका भी एक उपाय है। आयुर्वेद में ऐसा कहा है कि गर्म पानी के साथ तो शहद जहर है, तो आप क्या करो, एक लीटर पानी ले लो, उसे गर्म कर कर के वन फोर्थ कर लो, अर्थात एक लीटर पानी को गर्म कर करके टू फिफ्टी एम एल आप कर लो। इस पानी को जब यह ठंडा हो जाए, नेचुरली अपने आप ठंडा हो जाए, तब आप शहद मिलाकर पियो, तो इससे डबल फायदा होगा। एक तो जो गर्म करके ठंडा किया हुआ पानी है वो खुद हल्का है, शरीर के अंदर से चर्बी और कफ को कम करेगा, और उसके साथ जब आप शहद मिला देंगे तो यह जो फैट या चर्बी है, बहुत से लोगों को जन्मजात मोटापा होता है और कुछ भी करने के बाद चर्बी नहीं हटती, उन सभी लोगों को यह ठंडा पानी और शहद का कॉम्बिनेशन चलेगा। और जाते जाते शहद के बारे में चरक ऋषि की एक और बात सुनते जाइए। वो कहते हैं कि शहद कभी भी बहुत ज़्यादा मात्रा में यूज़ नहीं करना, क्योंकि अगर ज़्यादा शहद खा के आपको अपचन, इनडाइजेशन हुआ तो उसकी चिकित्सा करना सबसे खतरनाक है इस दुनिया में। तो शहद का प्रयोग हमेशा कम मात्रा में करें, पूरे दिन में तीन से चार चम्मच शहद काफ़ी है, और उसे हमेशा सादा पानी या गर्म करके ठंडा किया हुआ पानी के साथ करें, बजाय कि गर्म पानी से, वरना ये फायदे के बदले नुकसान करेगा। उम्मीद है आयुर्वेद की यह जानकारी आपको पसंद आई होगी और शहद के बारे में यह सही जानकारी दूसरों के साथ आप शेयर जरूर कीजिए।
ऐसे ही आयुर्वेद की सही जानकारियों के लिए यूट्यूब पे oj ayurveda इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और नए नए वीडियो के लिए बेल आइकन को प्रेस करना न भूलें। तब तक के लिए स्वस्थ रहें, मस्त रहें।